कर्नाटक इलेक्शन में लग रहा है ऐसा कि कांग्रेस पार्टी अपने दम पर सरकार बनाने की ओर अग्रसर है। रुझानों में अपने पूर्ण बहुमत की ओर बढ़ती हुई, पूर्ण बहुमत से ऊपर इस वक्त कांग्रेस पार्टी दिखाई दे रही है। बीजेपी काफी पीछे दिखाई दे रही है। अलका लांबा जी हमारे साथ बनी हुई हैं। हमारी नजर थोड़ी देर से पड़ी, दस मिनट पहले करीब अलका जी ने एक ट्वीट किया है। ये तस्वीर, ये देखिए, राहुल गांधी के हाथ में भगवान हनुमान का शस्त्र जो है गदा, वो तो राहुल गांधी गदाधारी के तौर पर दिखाई हैं, दिखाए गए हैं इस तस्वीर के अंदर। तो ये आ, इसकी शुरुआत जो है आप कह सकते हैं कि इस वाक युद्ध की शुरुआत भाजपा ने की थी और इस तस्वीर के साथ अंत में जो है वो अलका लांबा अपनी पार्टी की ओर से दिखा रही हैं। क्यों अलका जी?
देखिए, भाजपा बार बार कहती है कि बजरंग दल को बैन की बात करके बजरंग बली जी का अपमान किया, ऐसा बजरंग बली जी प्रधानमंत्री जी ने बता कर गए। तो जब बजरंग बली जी इनसे बात करते हैं तो बजरंग बली जी हमसे भी बात करते हैं और उन्होंने हमें बताया कि इन्होंने पहले मेरे भगवान श्री राम का नाम इस्तेमाल किया सत्ता में आने के लिए और अब मेरा नाम इस्तेमाल कर रहे हैं। मेरा नाम मत, मेरे भक्तों पर ध्यान दीजिए। मेरे भक्त जिसमें हर कोई आता है वो महंगाई बेरोजगारी से परेशान है। इन्होंने हनुमान जी को मुद्दा बनाया और हमने हनुमान जी के भक्तों के मुद्दों को मुद्दा बनाया। तो ये संदेश साफ है। मोला चला, आज शनिवार का दिन है, भगवान जो है हमारे हनुमान जी का जो गदा है वो राहुल गांधी जी के कंधों पर है, वो आशीर्वाद है और वो चल गया है। और अब भाजपा को सबक लेना चाहिए कि अब राम और रहीम और हनुमान जी के नाम पर राजनीति नहीं होगी, अब उनके भक्तों के मुद्दों पर राजनीति होगी, जिसपे मोहर पूरे कर्नाटका में लगी है।
चलिए
और भगवान का जो संकट मोचन है, उन्होंने एक संकट तो टाल दिया कर्नाटका के, हिमाचल के बाद कर्नाटका में भाजपा की डबल इंजन डबल संकट से एक संकट से पार हम पाए हैं।
जी।
अब दूसरा संकट जो है डबल इंजन का दिल्ली 24 में, उससे भी पार पाएंगे इसी इसी गदा के दम पर।
चलिए।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।